खेरतल जिले में भी महानगरों की तर्ज पर अब अत्याधुनिक सुविधाओं के साथ वाटर पार्ग खुल गया है जिसमें सभी प्रकार की सुविधाएं ग्रागों को दी जा रही हैं। खेरतल कस्वे में हनुमान मंदिर के पीछे गौरव पत्र रोड पर नव निर्मित के टील विला में वाटर पार्ग के संचालक नरिंद्र चौधरी ने बताया कि खेरतल जो की अब राजस्थान के एक जिले के रूप में पहचाना जाने लगा है जिसके चलते अब महानगरों जिले जैसी सुविधाओं का होना यहाँ पर आवशक है खेरतल में दिली, मुंबई, गुरगाओ, जैपो जैसी सुविधाओं वाला वाटर पार्क आमजन के लिए खोला गया है संचालक चौधरी ने बताया कि खेरतल से अन्यकों लोगों को पहले वाटर पार्क का अनंद लेनी के लिए हजारों रुपे और अपनी कीमती समय खर्च करके बाहर जाना पड़ता था जो अब नहीं जाना पड़ीगा, वो सबी सुविधाएं खेरतल में ही मिलेंगी और वो भी वाजिब दामों पर संचालक चौधरी ने बताये कि जहां मानगरों में वाटर पार्क का टिकट एक हजार रुपे से अधिक रखा गया है माई खेरतल में मातर दो सो से तीन सो रुपे का टिकट रखा गया है जिसके चलते स्थानी वाटर पार्क में आने वाले लोग काफी खुश वै उत्साहित नजर आ रहे हैं सुरक्षा व्यवस्ता माकूल होने से अच्छे एवन संभरात लोग भी अपने परिवार के साथ वाटर पार्क का अनन्द लेने के लिए लगातार यहां आ रहे हैं इदर लोगों का कहना है कि यहां पर जो साफ सवाय व्यवस्ताएं की गई हैं उसके सामने महानगरों के वाटर पार्क भी फेल है और शुलक भी महमुली है इसके साथ ही वाटर पार्क में खानपन की सुविधाय में मौचूद हैं जिसका भी आगनतु की तरह से जम का लुफत उठाया जा रहा है अबी तक लोग महानगरों में जाते थे दिल्ली जैपूर गुडगाव ऐसे पार्क में सभी सुविधाय हैं माहूल कैसा है यहां का और साफ सफाई मैंनेजमेंट अच्छा है तो आज इस वाटर पार्क में आप लोग तुटा रहे हैं कैसा क्या माहूल लग रहे हैं आपको बहुत अच्छा है और है तलम पहली बार इतनी बड़िया सुविधा से वाटर पार्क बनाए हैं काफी दूर जयपूर दिल्ली तक खूब हो गये हैं लेकिन मज़ा जैसे यहां आरा लोकल में नहीं आरा बहुत अच्छे शुदाए कर रहे हैं बच्छे पहला हैं सब एक साथ महाहूल बहुत अच्छा है पेशे से आप वकील हैं तो आपको कैसा क्या माहूल यहां पर हाथ लूट होती है लूट होती हैं और साफ सफाई कैसी है आफ्सा पानी सल रहा है चाहरा पानी न सामना आरा आउना आप ca sate साहएं तो हर बार आना चाये के आप ब ओलकूल हर संड़에 बेट ना की सूड की सोचिदाए नास्टे शुदाए है